हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज chemical kinetics हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो chemical kinetics देखो क्या होती है। आप लोगों ने प्लस टू क्लास के अंदर भी पढ़ा था कि chemical kinetics के अंदर हम लोग क्या डिस्कस करते हैं। एक तो हम डिस्कस करते हैं स्पीड ऑफ द रिएक्शन, कि कोई रिएक्शन जो है वो स्लो होगी, फास्ट होगी, क्या होती है उसकी स्पीड। दूसरा हम डिस्कस करते हैं मैकेनिज़्म ऑफ द रिएक्शन, कि जो रिएक्शंस हैं वो किस तरीके से होती हैं। मैकेनिज़्म का मतलब होता है तरीका, मेथड, कितने स्टेप में होती हैं। और तीसरा factors affecting rate of reaction, कि रेट ऑफ रिएक्शन को कौन-कौन से फैक्टर्स जो हैं वो अफेक्ट करते हैं। इन सब चीज़ों की जो स्टडी है वो हम लोग डिस्कस करते हैं, वो होता है chemical kinetics. जैसे हमारे पास कुछ रिएक्शंस बहुत फास्ट होती हैं, जैसे इंस्टेंटेनियस रिएक्शंस हैं, ये फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में हो जाती हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा फास्ट। कुछ रिएक्शंस जो होती हैं वो बहुत स्लो होती हैं, जैसे रस्टिंग ऑफ आयरन हो गई, आयरन लोहे को रस्ट होने में, जंग लगने में कई साल लग जाते हैं। और कुछ रिएक्शंस होती हैं जो ना तो बहुत ज़्यादा फास्ट होती हैं, ना ही बहुत ज़्यादा स्लो होती हैं, इंटरमीडिएट स्पीड होती है जिनकी। तो इस तरह से जैसे कोवलेंट रिएक्शंस हैं, एस्टर हाइड्रोलिसिस वगैरह, ये सारी रिएक्शंस जो होती हैं ये इंटरमीडिएट होती हैं। तो हमारे पास ना हर एक रिएक्शन का अलग-अलग रेट है, या यूँ कहो अलग-अलग स्पीड है। तो स्पीड इतनी डिफरेंट क्यों होती है, उसका भी रीज़न होता है। देखो जैसे जो इंस्टेंटेनियस रिएक्शन है या जो बहुत फास्ट रिएक्शंस होती हैं, उनमें क्या होता है कि देखो वो आयनिक रिएक्टेंट्स के केस में होती हैं। अगर हमारे पास आयनिक रिएक्टेंट है तो आपने क्या किया, सॉल्यूशन बनाया उसका वाटर के अंदर, तो आयंस जो होते हैं वो स्प्लिट हो गए। फिर क्या होता है, अपोजिट चार्ज वाले आयन एक दूसरे की तरफ मूव करते हैं, बस, इसलिए रिएक्शन बहुत ज़्यादा फास्ट होती है। जो रस्टिंग ऑफ आयरन है, जो एक्सट्रीमली स्लो है, उसमें क्या होता है कि वो एनवायरनमेंट की कंडीशंस पे डिपेंड करती है, भाई मॉइस्चर है या नहीं एयर के अंदर, प्रेजेंस ऑफ एसिड और बेस, जैसे एटमॉस्फेयर के अंदर एसिडिक गैसेस की प्रेजेंस होती है, बारिश आती है तो एसिड रेन बनती है, क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट की प्रेजेंस में रस्टिंग बहुत जल्दी होती है। और जो इंटरमीडिएट रेट वाली है वो कोवलेंट रिएक्शंस हैं। कोवलेंट रिएक्शंस कैसे होती हैं भाई, उसमें क्या होता है, बॉन्ड ब्रेकिंग होती है, रिएक्टेंट्स के बॉन्ड जो है वो टूटते हैं धीरे धीरे करके, और प्रोडक्ट्स के जो बॉन्ड हैं वो धीरे धीरे करके बनते हैं। तो इस दौरान कुछ टाइम लगता है, इसलिए वो ना तो बहुत ज़्यादा फास्ट होती हैं और ना ही बहुत ज़्यादा स्लो होती हैं।
तो रेट ऑफ रिएक्शन को मैथमेटिकली हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं? जैसे यहाँ एक एग्जांपल से लिखा गया है, ए रिएक्टेंट है और बी प्रोडक्ट है, मतलब ए बी में कन्वर्ट हो रहा है। तो हम इसमें क्या करते हैं, कैसे करते हैं? <clears throat> देखो, जैसे जैसे कोई रिएक्शन होती है वैसे वैसे रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन डिक्रीज होती जाती है और प्रोडक्ट्स की कंसंट्रेशन धीरे धीरे इंक्रीज होती है। ये हम जानते हैं क्योंकि देखो इनिशियली क्या होता है, आपके पास हंड्रेड परसेंट रिएक्टेंट्स होते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट तो तब तक बने नहीं। फिर जैसे जैसे टाइम प्रोसीड करेगा वैसे वैसे रिएक्टेंट्स रिएक्ट होने शुरू हो जाएँगे, मीनिंग रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन धीरे धीरे डाउन होना शुरू हो जाएगी, डिक्रीज होना शुरू हो जाएगी और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन क्या होगी, धीरे धीरे इंक्रीज होगी। तो रेट ऑफ रिएक्शन होता है जैसे decrease in concentration of reactants divided by time, और you can say increase in concentration of the products divided by time. जैसे मान लीजिए हमारे पास जो टाइम इंटरवल है वो है पंद्रह मिनट का, तो पंद्रह मिनट में रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कितनी डिक्रीज हो गई, चेंज इन कंसंट्रेशन लेनी है आपको। उस चेंज इन कंसंट्रेशन को आपने क्या किया, टाइम टेकन है जो हमारा फिफ्टीन मिनट्स है जो, उससे डिवाइड करना है, वो आ गया रेट ऑफ रिएक्शन। यदि आप रिएक्टेंट्स की तरफ से नहीं निकालना चाहते, प्रोडक्ट्स की तरफ से निकालना चाहते हैं, तो क्या होता है कि पंद्रह मिनट के अंदर प्रोडक्ट कितने बने, प्रोडक्ट फॉर्मेशन कितनी हुई ड्यूरिंग that fifteen minutes, तो वो भी आप लिख लीजिए, क्योंकि शुरू में तो प्रोडक्ट जीरो होते हैं बिल्कुल। पंद्रह मिनट के अंदर प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कुछ तो हुई होगी ना, क्योंकि रिएक्टेंट रिएक्ट हो रहे हैं तो अल्टीमेटली बनेंगे तो प्रोडक्ट ही। उसको भी आप उतने ही टाइम से जो कि फिफ्टीन मिनट्स है उसी से डिवाइड कर देंगे, तो वो आपके पास क्या आ जाएगा, रेट ऑफ रिएक्शन। दोनों ही तरह से निकाल सकते हो। इसका यूनिट क्या होगा, देखो कंसंट्रेशन बाय टाइम है, कंसंट्रेशन का यूनिट होता है मोल पर लीटर, और टाइम का यूनिट आप मिनट्स भी ले सकते हैं, सेकंड्स भी ले सकते हैं, आवर्स भी ले सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे। तो मोल पर लीटर पर टाइम ये हमारे पास यूनिट हो जाता है। उसके बाद हमारे पास होता है कि इंस्टेंटेनियस रेट है जो, उसको आप लोग कैसे डिफाइन करेंगे। इंस्टेंटेनियस रेट होता है rate of reaction at any particular instant of time.
जैसे अभी अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिया कि भी मान लो पंद्रह मिनट में रिएक्टेंट कितने रिएक्ट हुए या प्रोडक्ट कितने बने, ये तो आया पंद्रह मिनट में, मतलब यहाँ पर जो टाइम ड्यूरेशन है वो जीरो से लेकर पंद्रह मिनट हो गई। लेकिन अगर आपको कोई ये कहे कि पंद्रहवें मिनट पे क्या रेट था, तो वो होता है instantaneous, at any particular instant of time क्या रेट है। जैसे आप लोगों ने फिजिक्स के अंदर इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी पढ़ी होगी, आप जैसे कोई भी व्हीकल चलाते हो, बाइक, स्कूटी, गाड़ी, कुछ भी, जब आपका ध्यान स्पीडोमीटर पे जाएगा तो वो उसी वक्त की वेलोसिटी बताएगा ना आपको, या स्पीड, तो वो होती है instantaneous at any particular instant of time. तो जैसे अब देखिए एक रिएक्शन आपको दे रखी थी पिछले पेज पर, ए प्लस बी इससे बन रहा है L plus M, A plus B जो है ए और बी रिएक्टेंट्स हैं, एल और एम क्या है प्रोडक्ट्स। तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है in terms of reactants, minus of D A by D T. D A का मतलब change in concentration of A, D T का मतलब चेंज इन टाइम, और उसके साथ माइनस क्यों लगा, क्योंकि रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन डिक्रीज होती है। ऐसे ही प्रोडक्ट, अ, बी के विद रिस्पेक्ट टू लिखोगे तो minus D B by D T हो गया, और यदि प्रोडक्ट के विद रिस्पेक्ट टू लिखोगे तो माइनस साइन नहीं आएगा, D L by D T आएगा या फिर D M by D T. इसके साथ प्लस साइन लगाया गया स्पेशली, आप प्लस स्पेशली लगाओ या नहीं लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। और यदि इसके साथ इसके स्टोक्योमेट्रिक कोफिशिएंट होंगे, जैसे A mole A plus B mole B is equal to L mole L plus M mole M है, तो जो कोफिशिएंट होते हैं वो डिवाइडेड बाय में हो जाते हैं। एक्सप्रेशन देख लीजिए बिल्कुल सेम है, बस D A by D T जो था माइनस का उसको आपने ए से डिवाइड कर दिया, ऐसे ही minus D B by D T को बी से, ऐसे ही D L by D T को एल से और D M by D T को एम से डिवाइड कर दिया आपने। अब जो रेट ऑफ रिएक्शन है देखो ये कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, हालाँकि एक्सप्रेशन के अंदर हमने नेगेटिव लिखा है लेकिन नेगेटिव हो नहीं सकता। रेट ऑफ रिएक्शन की अगर जनरल बात करें तो वो है D X by D T. अब दो ग्राफ, ये जो नीचे ग्राफ बने हुए हैं इनको समझिएगा। ग्राफ के अंदर क्या होता है कि धीरे धीरे जैसे रिएक्टेंट्स हैं वो डाउन हो रहे हैं और दूसरा बी ग्राफ है जो सी ग्राफ में क्या है, प्रोडक्ट हैं जो वो धीरे धीरे इंक्रीज हो रहे हैं। D X by D T को आप क्या लिख सकते हो, X two by X one upon T two by minus T one. Rate को डी एक्स को लिखोगे X two minus X one, change in concentration of X, और डी टी को लिखोगे T two minus T one, change in concentration of T.
तो ग्राफ को देखो, रिएक्टेंट के विद रिस्पेक्ट टू अगर बात करोगे तो माइनस साइन तो पहले से आ जाएगा और x two minus x one करना है। अब आप देखोगे x2 कम है x1 ज़्यादा है, तो अल्टीमेटली वो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। और प्रोडक्ट को देखोगे तो x2 ज़्यादा है x1 कम है, तो वो वैसे ही पॉजिटिव रहेगा। तो इन दो ग्राफ से हमें ये पता चलता है कि रेट ऑफ रिएक्शन कभी भी नेगेटिव नहीं होता। समझ गए होंगे आप इस बात को। उसके बाद आ जाता है factors affecting the rate of reaction. जैसे पहला है nature of the reactants. Nature of the reactants में क्या होता है, जैसे हम लोग बोलते हैं कि भाई कोई भी रिएक्टेंट्स हैं जो वो डिफरेंट रेट से रिएक्ट हो रहे हैं। इसको आप यूँ समझ सकते हो जैसे आयनिक रिएक्टेंट्स होते हैं, तो हमने शुरू शुरू में पढ़ा कि ionic reactions are very fast और they are instantaneous reactions. तो वो इतनी फास्ट क्यों हैं, कैसे हैं? मैंने आपको बताया कि आयनिक में कोई बॉन्ड ब्रेकिंग या बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं होता। जैसे ही आपने उनका एक्वस सॉल्यूशन बनाया तो रिएक्टेंट्स जो होते हैं वो अपने आयंस के अंदर स्प्लिट हो जाते हैं और जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो बनते हैं। तो होता क्या है, अपोजिट चार्ज वाले आयन एक दूसरे की तरफ मूव कर जाते हैं। और एक्सट्रीमली स्लो में हमने आपको बताया जैसे रस्टिंग है तो वो क्या है, एटमॉस्फेयर की कंडीशंस पे डिपेंड करती है, कोई इलेक्ट्रोलाइट है या नहीं है, आयरन को कहीं से कोई कट लगा हुआ है, कहीं से बेंड है वो, तो बहुत सारी कंडीशंस पे डिपेंड करती है वो। और जो कोवलेंट रिएक्शंस हैं उनमें क्या होता है, old bond breaking and new bond formation takes place. तो इस तरह से ये रिएक्शन होती हैं। ठीक है, ये है आपका नेचर ऑफ the reactants. दूसरा आ जाता है कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन में हम लोग देखो रेट लॉ के अकॉर्डिंग पढ़ते होते थे, लॉ ऑफ मास एक्शन। उसमें क्या आता था कि rate of reaction is directly proportional to the molar concentration of the reactants. इसको अगर हम अप्रोप्रिएट लैंग्वेज में कहें तो हम उसको एक्टिविटी बोलते हैं। एक्टिविटी का मतलब होता है active concentration of the reactants, कि रिएक्टेंट्स की एक्टिव कंसंट्रेशन कितनी है, एक्चुअल कंसंट्रेशन। तो देखो अब आप इस बात को समझिए, इनिशियली जो होते हैं वो रिएक्टेंट्स होते हैं, प्रोडक्ट तो उस वक्त होते नहीं। फिर जैसे जैसे टाइम बीतेगा तो रिएक्टेंट्स धीरे धीरे कम होंगे। इसका मतलब रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन धीरे धीरे क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। समझ गई बात? अगर रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन धीरे धीरे कम होगी तो रिएक्शन की जो स्पीड है वो भी तो धीरे धीरे कम हो जाएगी। और अल्टीमेटली जब रिएक्टेंट्स ऑलमोस्ट रिएक्ट हो जाएँगे, मतलब रिएक्टेंट्स बहुत कम बचेंगे, उस वक्त रिएक्शन की स्पीड जो है वो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगी। मतलब हमें ऐसा लगेगा कि रिएक्शन इस वक्त रुक चुकी है, बंद हो चुकी है। क्यों होगी? क्योंकि उस वक्त रिएक्टेंट्स बहुत ही ना के बराबर बचे हुए हैं। तो फिर इस टाइम पे हमें अगर रेट ऑफ रिएक्शन बताना हो तो हम average rate of reaction define करते हैं। देखो, शुरू में रेट ऑफ रिएक्शन बहुत फास्ट है, बाद में उसी रिएक्शन का जो रेट है वो स्लो हो गया। अब आपसे कोई पूछे कि भाई इस रिएक्शन का रेट बताओ, तो आप ये तो नहीं कहेंगे ना कि पहले दस मिनट में इतना ज़्यादा था, फिर अगले दस मिनट में कम हो गया, फिर अगले दस मिनट में और भी कम हो गया। तो इसलिए हम क्या करते हैं, total change in concentration divided by total time taken. जैसे हम एवरेज स्पीड बताते हैं, अभी पहले एक घंटा आपने 80 किलोमीटर की स्पीड से गाड़ी चलाई, अगले एक घंटा आपने 60 की स्पीड से चलाई, तो हम एवरेज स्पीड बताते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर भी हम एवरेज रेट बताएंगे कि कितनी चेंज इन कंसंट्रेशन हुई और कितना हमें टाइम लगा। नेक्स्ट आ जाता है आपके पास टेम्परेचर। तो रेट ऑफ रिएक्शन टेम्परेचर के साथ साथ इंक्रीज होता है, आगे हम थ्योरीज के अंदर भी पढ़ेंगे ऐसा। जैसे जैसे आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे वैसे वैसे रिएक्शन की स्पीड भी जो है वो इंक्रीज होती है। और यहाँ पर ये लिखा गया है कि यदि हम 10 डिग्री टेम्परेचर राइज करते हैं तो रिएक्शन की स्पीड ऑलमोस्ट डबल हो जाती है। तो इसको हम कोलिजन थ्योरी के अंदर भी पढ़ेंगे, आप आगे पढ़ेंगे, जैसा कि आपने अपनी अर्लियर क्लासेस में भी पढ़ा हुआ है कि थ्रेशोल्ड एनर्जी होती है और एक्टिवेशन एनर्जी होती है। जो एनर्जी बैरियर का कंसेप्ट था कि रिएक्टेंट्स जो होते हैं वो एक पर्टिकुलर एनर्जी बैरियर को क्रॉस करते हैं तो वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो जीरो पॉइंट से लेकर के बैरियर तक की जो एनर्जी होती है वो हमारी थ्रेशोल्ड एनर्जी होती है। अब रिएक्टेंट्स के पास इनिशियली कुछ एनर्जी होती है और कुछ एनर्जी हमें उन्हें प्रोवाइड करनी पड़ती है, वो एनर्जी को हम बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। जितनी एक्टिवेशन एनर्जी कम होगी उतनी ही रिएक्शन की जो स्पीड है वो क्या होगी, ज़्यादा होगी। इस डायग्राम को आप देख के समझ सकते हैं। तो इसलिए हम बोलते हैं कि rate of reaction directly proportional होता है टेम्परेचर के, क्योंकि टेम्परेचर क्या करता है, नेसेसरी एक्टिवेशन एनर्जी प्रोवाइड करता है। ये डिटेल में हम डिस्कस करेंगे जब आपको कोलिजन थ्योरी में बताऊंगा। नेक्स्ट फैक्टर आ जाता है प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट। तो कैटलिस्ट क्या है हम सब जानते हैं। कैटलिस्ट होता है जो वो रिएक्शन को स्पीड अप करता है, रिएक्शन का जो रेट है, रिएक्शन की जो स्पीड है उसको बढ़ा देता है। लेकिन ये ध्यान रखते हैं इस चीज़ का, रिएक्शन जो कैटलिस्ट है वो उसी ही रिएक्शन को फास्ट कर सकता है जो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस हो। मान लीजिए कोई रिएक्शन है जो वो पॉसिबल ही नहीं है, मतलब वो हो ही नहीं सकती, तो फिर आप कैटलिस्ट चाहे डाल दो तो भी वो नहीं होगी। हाँ, अगर कोई रिएक्शन हो रही है लेकिन धीरे धीरे हो रही है, उस रिएक्शन को कैटलिस्ट फास्ट कर देता है।
और कैटलिस्ट जो होता है वो क्या करता है, जैसे कि हेट्रोजीनियस कैटलिस्ट एक्टिवेशन एनर्जी को लो कर देता है, अपना सरफेस प्रोवाइड करवा देता है, तो रिएक्शन जो होती है वो क्या करती है, फास्ट हो जाती है। लेकिन कैटलिस्ट जो होता है वो इक्विलिब्रियम कंडीशन को डिफर, चेंज नहीं करता और ना ही रिएक्शन की एंथैल्पी को। नेक्स्ट आ जाइए, आपके पास होता है exposure of radiation, exposure to radiation. अब देखिए कई बार कई रिएक्शंस होती हैं जो अंधेरे में नहीं होती, डार्कनेस में नहीं होती, बट किसी पर्टिकुलर लाइट की प्रेजेंस में होती हैं। कोई सनलाइट की प्रेजेंस में होती है, क्योंकि लाइट में भी तो एनर्जी होती है। फोटोकेमिकल रिएक्शंस बोलते हैं इनको। तो जो रिएक्शंस लाइट की प्रेजेंस में होंगी वो डार्कनेस में नहीं हो सकती, तो यहाँ पर रेडिएशंस भी जो है वो सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती हैं। ऐसे ही आपके पास आता है नेचर ऑफ the solvent. तो सोलवेंट जो होता है उसकी कई प्रॉपर्टीज़ होती हैं। जैसे हम कई बार सॉल्यूशन बनाते हैं वाटर के अंदर, कई बार हम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स के अंदर रिएक्शन करवाते हैं। तो एक तो उसमें होता है देखिए डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। अगर किसी सॉल्वेंट का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट हाई है, जैसे वाटर का एग्जांपल लें, तो वाटर का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट नियरली 81 होता है, जो कि बहुत हाई है। तो बहुत हाई डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मतलब होता है कि वाटर के अंदर हम वैरायटी ऑफ सॉल्यूट्स को डिसॉल्व कर सकते हैं, मतलब water is very good solvent. दूसरा है पोलैरिटी। पोलैरिटी में हम लोग क्या पढ़ते हैं, जैसे लाइक डिसॉल्व लाइक का रूल होता है कि पोलर सॉल्यूट में, पोलर सॉल्यूट जो है वो पोलर सॉल्वेंट्स के अंदर ही डिसॉल्व हो सकता है, नॉन पोलर जो है वो नॉन पोलर में ही डिसॉल्व होगा। और होता है जैसे इन्फ्लुएंस ऑफ सोल्वेशन। सोल्वेशन के अंदर भी क्या होता है कि कई बार जैसे हम बोलते हैं भाई सॉल्यूट मान लीजिए पोलर है, आयनिक है, और सोलवेंट भी पोलर है, तो वो क्या करेगा, उसको अपने अंदर डिसॉल्व कर लेगा, सोलवेट कर लेगा। जैसे वाटर का केस लें तो हम बोलते हैं कि वो उसको हाइड्रेट कर लेता है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग नेचर ऑफ सॉल्वेंट जो है वो डिफाइन करते हैं। तो ये जनरल जनरल डिस्कशन जो था वो हमने किया है आज। तो बाकी आप इसको अपनी बुक से भी एक बार रीड आउट करिएगा, फिर हम इसको फर्दर आगे नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। और जो भी इसके डाउट्स होंगे आपके वो फिर हम लाइव क्लास के अंदर डिस्कस कर लेंगे। आप इसको अपनी बुक से एक बार अच्छे से पढ़िएगा जो मैंने बोला है। Thank you.